हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में आप सबका स्वागत है। आप सोच रहे होंगे मैं क्या कर रही हूँ, तो आज मैंने नया कुर्ता पहना था, तो मैंने सोचा चलिए थोड़ा सा मेकअप कर लूँ। आप लोगों की बहुत बोलते हो कि थोड़ा दी मेकअप करके दिखाइए, तो थोड़ा तो नहीं, वैसे तो मुझे यहाँ क्लियर कर दूँ, मुझे कोई मेकअप वेकअप नहीं आता। जो भी कर रही हूँ जैसा कर रही हूँ बस आपको करके दिखा रही हूँ। और मैं सोचती हूँ सभी को, मतलब कोई स्टार्टिंग से नहीं, सबको धीरे धीरे आता है, सबको ही सीखना पड़ता है, ऑटोमेटिक किसी को <laughs> नहीं होता, हर चीज़ सीखने के बाद ही आती है। तो यहाँ छोटी सी सादा सिंपल सी हेयर स्टाइल बना दी और बच्चे परेशान कर रहे हैं। आप मेरे चेहरे से ही देख रहे हो मैं सोना को डांट रही हूँ और मान नहीं रहे हैं, क्योंकि बच्चे वो होता है ना, बच्चे करें तो हम भी देखिए लाइनर मुझे लगाना नहीं आता था, <laughs> पर सब कुछ धीरे धीरे आ गया है। तो देखिए काजल से ही मैंने लाइनर लगाया है और ये लग गया, और उसी से थोड़ी आईब्रो सेट कर लूँगी। आई थ्रेडिंग भी मैं नहीं बनवाती, कुछ भी नहीं करती हूँ। ये हाँ हाईलाइटर ज़रूर मैंने लिया है, ये हाइलाइटर है, ये मतलब बहुत टाइम से सोचा था लूँगी लूँगी, फाइनली ये मैंने ले लिया है। और ये मैंने मेकअप किया तब मैंने इनको दिखाया, इनको तो मतलब चुड़ैल जैसे <laughs> मेकअप में ना इनको इनको मेकअप वेकअप अच्छा नहीं लगता, ऐसे करके जाती हूँ ना बोल देते चुड़ैल लग रही हो। <laughs> तो इनके सामने सबके सामने मैं करके गई थी ना मकान में, मैंने सबको दिखाया, सब हंसने लग गए। मैं कभी मतलब इतना करती नहीं हूँ ना, जैसे हाईलाइटर वगैरह, हाईलाइटर का तो आपको पता है अलग ही शाइनिंग आ जाती, चमक आ जाती, और नेचर बाहर जैसे नेचुरल लाइट होती उसमें तो और भी ज़्यादा। तो इन्होंने तो कह दिया एकदम चुड़ैल जैसे <laughs> नहीं चमकती है आँखें वगैरह, वैसे तेरी चमक रही थी, तो बहुत मुझे अजीब लगा। फिर मैं फटाफट से आधे एक घंटे ही रखी और हटा दी। तो ये है सादा सिंपल सा मेरा लुक, बच्चे देख रहे थे और ये भी आ गए थे, पर इनको नहीं पसंद आया मेरा ये।
कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। तो कभी कभी होता है ना मन वंशिका ये सब करने में लगे हुए हैं, दिखा दूँ क्योंकि ये सबको देखी थी ना उसके हिसाब से मैं की हूँ। तो चलिए अब ये हो गया, अब लगते हैं खाना आना बनाने में, काम करने में।
मम्मी से मैं पानी कर रही हूँ।
बस देखो बच्चे भी लगे हुए हैं, नीचे सोना लगी, ऊपर वो लगी हुई है।
तो सारा कुछ करने के बाद मेकअप वेकअप थोड़ा बहुत हटा दिए, थोड़ा बहुत रह गया चोटी वोटी, क्योंकि सबके सामने गई तो सब मजाक उड़ाने लग गए, तो मैं हटा दी, इतना थोड़ा बहुत रह गया। सोने को, सोना भी रो रही थी, मम्मी मेरे भी करो, तो उनको चुप करा रही थी।
और अब करूँगी खाने की तैयारी, बहुत हो गया, हँसी मज़ाक बहुत हो गया। बताइए अपनी बीवी चुड़ैल लगती है, क्या किया जाए। चलो कोई बात नहीं, ये है ना मतलब किसी किसी को होता है ये सब करना, किसी किसी को नहीं होता है। मैं करती नहीं हूँ और सादा सिंपल रहती हूँ, अब रहती हूँ, आप लोग देखते ही हो, तो इसलिए होता है एकदम से चेंज हो जाओ तो इसलिए। तो हाइलाइटर पहली बार लगाया है क्योंकि कभी लगाया नहीं था और लगाओ तो अजीब सा ही दिखने लग जाता है। और लोग सभी यूट्यूबरों को देखती हूँ मैं लगाते थे, लगा देख सकते हैं मैंने हाइलाइटर वगैरह सारा हटा दिया है, दो मिनट में हटा दिया है। तो चलिए यहाँ पे मैं चने की सब्ज़ी बना रही हूँ और वो उबलने के लिए रख दिए मैंने। चना सुबह ही भिगो दिए थे और सुबह से वीडियो स्टार्टिंग की है मैंने और देखते हैं कब तक एंड हो पाएगा कब तक नहीं। तो यहाँ पे मैं बस ये सारा कुछ तैयार करने के बाद और वो सारा कुछ मतलब हटा दिया है। आ, मुझे गुस्सा आ गया था, मैंने बोला नहीं कर रही, तो ये सारा हटा दिया था। और बस यही दिमाग में रात दिन चलता है क्या मेरा सपना पूरा होगा या नहीं होगा, इतनी पता नहीं क्या है क्या नहीं है मुझे नहीं पता। पर रात दिन जो भी यूट्यूबर है, जो भी इस लाइन में, वो यही सोचता है क्या हमारा सपना पूरा होगा, हमारे लिए एक नई किरण भगवान भोलेनाथ खोलेंगे। देखते हैं, पर ये है मन में विचार तो आता ही रहता है। बस यही सपना है मेरा, बस आप लोगों का आशीर्वाद चाहिए, आप लोगों का सहयोग चाहिए और मुझे बस भगवान का और आपका ही साथ चाहिए। तो प्लीज़ अपना साथ दीजिए, क्योंकि होता है ना कुछ करने की, तो बस यही है कि कहीं पे कुछ नहीं किया तो यहाँ पे कुछ कर पाएँ। मैं अपनी तरफ से बहुत कोशिश करती हूँ, बहुत ज़्यादा कोशिश करती हूँ, आपने देखा ही है। एक कमरे में होते हुए भी मैं हर कोशिश करती हूँ रेसिपी की, चाहे कुछ भी हो, सब कुछ की करती हूँ। तो चलिए ये सब बातें ख़त्म कर देते हैं, रोज़ की है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा प्याज ज़्यादा काटूँगी और नीचे मैंने वो रख रखा है एक छोटी वाली बाल्टी, उसमें ये छिक्कल वगैरह डालती जा रही हूँ। और इनको मैंने चाय वगैरह शाम की जो भी चाय है, और दो तीन बार चाय बन जाती है। ये जब भी आ गए थे तो मैंने इनके लिए चाय और वो पराठे सेक दिए थे, इन्होंने खा लिए थे। और फिर मैं अपने काम में लग गई थी थोड़े बहुत, इसीलिए। हाँ, ये सादा करके और फिर इसको छोंक दूँगी। और कोई सस हरी सब्ज़ी से मतलब मन उब गया है, अब खाने का मन नहीं करता। मुझे तो हरी सब्जियाँ वैसे भी बहुत कम पसंद है। वो मैं हमेशा मैं मैं किसी भी चीज़ में मैं झूठ नहीं बोलना चाहती हूँ। हर चीज़ कहते नहीं है, ठीक है, सच्चाई जल्दी नहीं उठती, पर सच्चाई सच्चाई हमेशा लास्ट में सच्चाई की ही जीत होती है। तो मैं कुछ किसी चीज़ का भी झूठ या वो फरेब नहीं रखना चाहती, जो लोग करते होंगे मुझे नहीं पता, पर मैं सब कुछ सच्चाई से रखना चाहती हूँ, क्योंकि आप लोग तो नहीं जानते हो पर भगवान तो सब जानता है ना, कौन झूठ बोल रहा है कौन सच बोल रहा है। तो बस यही है।
जो भी मैं बनाती हूँ, जो भी सादा सिंपल सा हम खाते हैं, वही शेयर करती हूँ और कुछ हाई फाई जो नॉर्मल है बस वही करते हैं। तो ये है, झूठ से मुझे बहुत वो लगता है कि भगवान को जवाब देना है जाके। तो यहाँ पे देखिए चने उबल गए, सोना बैठी हैं आलू के लिए और वो आलू खाएँगे। और जो ध्यान है आपने, मैंने नमक मिर्च पीसी थी सिल पे, उसके साथ आलू खाएँगे। और देखिए पूरा दिन मतलब कूलर पे से कपड़े हटाए थे, अब ये आए तो इन्होंने इस पर ही जर्किन वगैरह डाल दी। और यहाँ पे थोड़े से चने की वो बनाऊँगी, उबाल के चने, उसमें थोड़ा अमचूर डाला है मैंने, एक हरी मिर्ची डाली है, एक प्याज डाला है, जब भी मैंने प्याज ज़्यादा काटा था, इसको मिला के बच्चों को दे दूँगी। ये कैमरा थोड़ा रात का समय हो गया है ना, तो इसलिए चेहरे इतने अजीब अजीब दिख रहे हैं। देखिए कितने अच्छे से सोना बैठी हुई है पायदान पे, ज़मीन पे नहीं बैठती हैं। ये रात को ना कैप कैप्चर नहीं कर पाता है कैमरा। देखिए सोना कैसी लग रही है और कितने अच्छे से तैयार। अभी आप आगे वाली में देखिए, उनका मुंडन नहीं हुआ है ना, तो इसलिए उनके बाल छोटे-छोटे आगे आ रहे हैं और वैसे हो रहे हैं, तो उनको दे रही है बना के सारा कुछ, वो जाके अपने पापा के साथ खा लेंगी आराम से। वंशिका वगैरह ये सब। और मुझे मुझे मसालदानी में मसाले भरने हैं, तब जाके मतलब थोड़े-थोड़े ख़त्म भी हो गए हैं। कब लिए थे, काफ़ी टाइम हो गया। मैंने आपको आपके साथ जो भी चीटी सी भी चीज़ करते हैं सब कुछ तो शेयर कर देती हूँ, मैं सोचती हूँ कुछ रह ना जाए। तो देखिए इस तरीके से मैंने सारा कुछ मैं इसमें मिला दिया है और इनको दे दूँगी, ये खाते रहेंगे, मैं अपना काम करती रहूँ। और आलू छील लूँगी, आलू काफ़ी गर्म है, चने भी काफ़ी गर्म है, क्योंकि आपके सामने ही मैंने कुकर खोला था तो गर्म तो होंगे ही होंगे। तो यहाँ पे मैं सब्ज़ी छौंकने जा रही हूँ जीरे से, और इसमें ना टमाटर डाले हैं ना कुछ, प्याज जो काटा था वो मैंने बच्चों को अभी आपने देखा चने में प्याज अमचूर वगैरह डाल के उनको दे दिया, वो बेड पे खा रहे हैं। यहाँ मैं हरी मिर्ची और हींग जीरे से इसको छौंक दे रही हूँ। और इसके साथ थोड़ा सा मतलब अभी नहीं चावल बनाऊंगी, अभी तो रोटियाँ रोटियाँ बनाऊंगी। मतलब ज़्यादा सब्जी बनाते हैं ना, देखिए आँख बच गई मेरी, आँख में एकदम से मिर्ची का वो होता है ना, वो छींटा एकदम से आँख में गया। तो जैसे नवरात्र वगैरह में नहीं बनाते ऐसे बना रही हूँ, क्योंकि कभी कभी होता है लहसुन प्याज के बिना सादा सिंपल से बना के। और धनिया एकदम ताज़ी है, क्योंकि यहाँ मैंने कई बार बताया खेत है ना, तो यहाँ पे ताज़े धनिया ही आ जाते हैं, तो बहुत दो तीन दिन मतलब खुशबू उनकी जाती नहीं है। तो एक बड़ा सा टमाटर लिया और सारे मसाले मैंने इसमें मसालदानी में रख लिए हैं। ये है ना कभी चम्मच इधर से उधर हो जाती है, ढूंढना फिर पड़ता है, इसीलिए तो ये सारा का सारा समेटती जाऊंगी। और टमाटर काट के इसमें डाल दो, बहुत जल्दी बन जाती है, चावल के साथ ज़्यादा अच्छी लगती है। और इनको देखिए आलू दिए थे जो वो खा लिए हैं, चने चने आलू छोड़ दिए हैं, आलू शोना खाती हैं इसलिए।
और इसमें कुकर, उस वही कुकर में जो उबाला था मैंने, उसको ही धो के और दोबारा से मैंने उसमें ही कर दी। दूसरा भगोना क्या करती तो इसी में करके और कर दी। आलू को मैंने अच्छे से फोड़ के और इसमें डाल दिया है। आ, मिला दूँगी और इसमें जितना मुझे पानी डालना उतना पानी डाल के इसको बनने के लिए छोड़ दूँगी। सोना को देखने गई थी आ, मतलब बीच बीच में बच्चों को भी देखते एक एक कमरे में किचन और रूम का यही फ़ायदा है बच्चों को भी देखते रहो और अपना <laughs> काम भी करते रहो। और गर्मी में थोड़ी दिक्कत होती है क्योंकि गर्मी लगने लग जाती है उसी में खाना उसी में फ्रिज गर्मी में बहुत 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 दिक्कत होती है मतलब पसीने से नहा जाते हैं। सर्दी में ये फ़ायदा है क्योंकि पूरा कमरा गर्म रहता है खाना उसमें बनाते हैं फ्रिज चलता है फ्रिज में कितनी हीट होती है और कमरे में गैस चालू रहे खाना बनता रहे तो कमरा तो गर्म होगा ही होगा। पर अब आ रही हैं गर्मियाँ, गर्मियों में आप लोग देख, देखना मेरी पिछली वीडियो जाके मेरा पसीना नहीं सूखता है। पर कोई नहीं, कभी तो हमारा भी सपना पूरा होगा, हम भी होंगे, यही सपना है छोटा सा, देखते हैं कब पूरा होता है। आप लोग कब में आ, मेरे लिए दुआ करिए, आप लोगों की भगवान सुन लें। तो यहाँ पे देखिए नमक मिर्च डाल दूँगी, ये वाली जो कि मैंने पीसी थी, और इसमें डाल के कुकर को ढक दूँगी और बनने दूँगी। और फिर मैं बनने के बाद आपको दिखाऊँगी कैसी बन गई कैसी नहीं। और इसको टिफ़िन में पैक करके रखना होता है क्योंकि थोड़ी सी भी बच्चों के हाथों में लग गई ना फिर तो बहुत मिर्ची हो जाएगी। तो देखिए सब्ज़ी मेरी तड़का दे दिए, धनिया डाल दिया है मैंने। उबले हुए आलू थे, उबले हुए चना थे, तो कितना टाइम लगता है, कुछ भी टाइम नहीं लगता। तो सब्ज़ी तैयार है, थोड़े चावल बनेंगे, थोड़ी रोटियाँ बनेंगी। आ, मुझे तो चावल ही पसंद है तो <laughs> चावल बनाऊँगी। तो ये था मतलब मेरा वीडियो। और देखिए गैस बंद करने के बाद ये सब्ज़ी का जो कलर है वो इस तरीके से निखर के आया है। गरम मसाला डालना है, वो चना मसाला आता है वो वाला डाल दूँगी, स्वाद उससे थोड़ा और बढ़ जाएगा। और ये खाना आना खाने के बाद किचन की हालत है वो इस तरीके की हो जाती है। बच्चों को मैंने दूध दे दिया है और मैंने हरी चटनी भी पीसी थी, ये देख सकते हैं प्लेट में। अब ये बर्तन धोने के लिए जाऊंगी, पर बच्चों को सुला दूं उसके बाद में करूंगी। किचन थोड़ा सा समेट देती हूँ, जो कि सुबह उठे हैं चाय वगैरह के लिए, क्योंकि <clears throat> जल्दी करना होता है, ये जल्दी जाते हैं, इसलिए <clears throat> गले में पता नहीं क्या खिचखिच सी हो गई है। तो सोना वंशिका को मैंने गुड़ से दूध पिला दिया है। रात को रोज़ मैं गुड़ से ही दूध देती हूँ। इन जो मेरे हस्बैंड हैं वो लेते हैं या लेते हैं, नहीं तो नहीं लेते, कोई वो नहीं है। तो यही था। और <laughs> कैसा लगा मेरी वीडियो आप लोग बताइएगा ज़रूर। और ये थोड़ा सा टुकड़ा बचा है, ये बाहर कुत्ते वगैरह को दे दूँगी। और ये सारा साफ़ कर दूँगी, बर्तन धो के रख दूँगी। बस यही है मेरा <laughs> सुबह से वो। और अब सोने जाएँगे और आपको भी गुड नाइट, आप लोग भी। खैर मेरा वीडियो तो मॉर्निंग में जाएगा। उसमें छोटे से भगोने में दूध गर्म किया था मैंने, बच्चों के लिए बड़े वाले में नहीं किया, इन्होंने मना कर दिया तो फिर क्या गर्म करती, उसको ढक दिया क्योंकि फिर उसमें सुबह उसी भगोने में चाय बना देना है, तो इसलिए। तो चलिए यही था मेरा वीडियो, अगले वीडियो में मिलेंगे अच्छे से ब्लॉग के साथ। मेरा मेकअप कैसा लगा वो बताइएगा। और देखिए सब लोग लेटे हुए हैं, ये भी सोना को पानी दे रही हूँ। और आ, सीरियल चल रहा है, नाटक पता नहीं कौन कौन सा चल रहा है। और फ़ोन आया जा रहा था, पता नहीं किसका फ़ोन आ रहा था। पर ये है ना, मैं ज़्यादातर रात में वीडियो नहीं बनाती हूँ क्योंकि कैमरे की जो कि क्वालिटी है वो गिर जाती है, मच्छर मच्छर जैसे दिखते हैं, इसलिए ज़्यादातर दिन में ही। तो इस तरीके से रात को हमारा बिस्तर लगता है। तो अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, तभी हो पाएगा। तो चलिए अगले ब्लॉग में मिलते हैं, गुड नाइट। और <laughs> अब सुबह एक नए वीडियो से स्टार्ट करेंगे और नए उससे। और सोना देखिए सो रही है, उनको सुला देना है और लाइट ऑफ कर देनी है। बर्तन मैं तो धोने जा रही हूँ।